हम्म।
Vlookup listing मैंने इसका नाम दिया, हालांकि Vlookup listing नहीं है। जैसे कि मान लीजिए कि हम यहाँ पे फिल्टर करते हैं, हमने यहाँ पे कविता को हमने यहाँ पे फिल्टर किया या इंदर को फिल्टर किया, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे इंदर इंदर सिर्फ आ गया। तो मुझे कुछ इसी तरह का चीज चाहिए बट बाया फॉर्मूला, कि मैं यहाँ पे कविता, यहाँ पे नेम में मैंने कविता यहाँ लिखा और यहाँ पे उसके पूरे रिकॉर्ड्स आ जाए। क्योंकि जनरली अगर मैं Vlookup लगाऊंगा तो क्या होगा, यहां पे आप देखेंगे कि सिर्फ इसका पहला ही नेम आएगा। या फिर मान लीजिए वैल्यू लेते हैं, हम यहाँ पे छठा नंबर देते हैं, यहाँ पे यहाँ 69 आ रहा है। देखिए मुझे अगर दोबारा ही लगाऊंगा फिर भी मुझे 69 ही देगा, क्योंकि लुकअप जो है लीनियर करता है। Vlookup जब आप लगाते हैं तो उसका डेफिनेशन में साफ यहाँ लिखा हुआ है, देख सकते हैं डेफिनेशन में, इसमें साफ लिखा हुआ है कि लीनियर चलता है, सॉर्टेड। यदि यहाँ पे टेबल मस्ट बी सॉर्टेड दिख रहा है आपको।
हम्म।
तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो इसके लिए कोई फॉर्मूला अवेलेबल नहीं है, इसके लिए कोई फॉर्मूला अवेलेबल नहीं है, बट हमारे पास Vlookup listing नाम का एक मेथड है जिसको मैंने बनाया है 2006-7 में, 6 या 7 में बनाया था, उसका मेथड हम ले सकते हैं। तो कैसे? तो हमारे पास, प्लीज म्यूट कर लीजिए, बैकग्राउंड से शोर आ रहा है किसी का।
ओके।
तो यहां पे जो है, यहां पे काउंट if का फॉर्मूला हम देते हैं। तो काउंट if में मान लीजिए कि हमने पूरे बी कॉलम में हमने B2 के नेम को काउंट करते हैं, तो कविता का 17 आया, लेकिन ये जहां जहां कविता होगा वहां भी हर जगह पे 17 ही दिखेगा। बट मुझे ऐसा करना है कि यहाँ पे पहली कविता दिखे, यहाँ पे दूसरी कविता देखें, नीचे हमारा तीसरी कविता दिखे, चौथी कविता दिखे, इस तरह से। मतलब कि हम जितने भी नेम है उस नेम को सीरियल करना चाहते हैं कि हर नेम सीरियल से आता जाए ताकि मुझे उसका पोजीशन पता रहे, समझे? मतलब कि जैसे कविता हुआ, जहां जहां कविता है 1 2 3 4 1 2 3 4 इस तरह से होता रहे। तो उस केस में हम क्या करेंगे, तो उस केस में हम यहाँ यूज करेंगे काउंट if का फॉर्मूला। बट हमने अभी काउंट if का यूज किया था बट हुआ नहीं। तो उस अभी जो हमने यूज किया था तो उसमें दिक्कत क्या था कि वो हमने पूरा रेंज ले लिया था। तो यहां पे हम क्या करेंगे कि B2 से B2 comma B2, देख लीजिए ध्यान से, B2 से B2 comma B2 करते हैं।
और इसको नीचे ड्रैग करने से पहले हम B2 को फ्रीज कर देते हैं और फिर इसको नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं। तो इससे क्या हुआ, अब क्या हुआ कि काउंट if को, जैसे मान लीजिए यहां देखिए तो काउंट if जो है जहां फॉर्मूला लग रहा है वो अपने से ऊपर तक की वैल्यू को ही काउंट कर रहा है, नीचे से इसको कोई मतलब नहीं है, जिस कारण से ये सीरियल आ गया। अगर मैं इसको फिल्टर करके दिखाऊं आपको यहाँ पे, तो मान लीजिए मैंने इंदर को फिल्टर किया तो देखिए इंदर यहां 1 से लेकर 13 तक रिपीटेड है। ठीक है, क्या करें इसके लिए? अब यहां भी प्रॉब्लम होगी, इससे भी data हम लुकअप नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये तो नंबर्स है और नंबर्स भी रिपीटेड है। हमने 1 किया तो इसका मतलब थोड़ी कि 1 सिर्फ कविता लेगा, 1 टीना तो नहीं लेगा। तो हमने इसके साथ इसका नाम को कॉन्केट कर दी करके एक नया आईडी क्रिएट कर दिया जो कि पूरी तरह से यूनिक है। ठीक है, यहां देख रहे हैं ये पूरी तरह से यूनिक है। अब यहां पे हम सीरियल नंबर देते हैं। अब प्रॉब्लम है कि अब कविता कितना होगा, हम सीरियल नंबर कितना जनरेट करें, हर क्योंकि नंबर का सीक्वेंस तो पता नहीं है। तो सबसे पहले मैं यहां पे काउंट if का फॉर्मूला लगाऊंगा और काउंट if का फॉर्मूला कॉलम बी में बताएगा कविता या फिर जो भी नाम यहां पे आएगा वो कितना बार रिपीटेड है। ओके, और यहां पे हम देंगे मैनुअली 1 देंगे और यहां पे कंडीशन है कि इफ ऊपर वाली वैल्यू में +1 करने पे अगर वो ग्रेटर देन 17 है, मतलब कि टोटल नंबर ऑफ टाइम्स, तो यहां पे ब्लैंक हो जाए। देखिए हमने कंडीशन क्या दिया, हमने कंडीशन दिया कि अपनी ऊपर वाले वैल्यू में 1 जोड़ने पे अगर वो ग्रेटर देन K2, मतलब कि कविता जितना बार टोटल है data में उससे बड़ा है तो ब्लैंक शो कर दे, अदरवाइज इसमें +1 कर दे। अब मैं इसको नीचे ड्रैग करूंगा तो सबसे पहले ड्रैग करने के समय इसमें एरर आएगा, मुझे पता है इसमें एरर आएगा। तो दूसरा चीज K2 को फ्रीज करना है, हमने K2 को फ्रीज कर दिया और एरर से निपटने के लिए कल की जगह जैसे कल हमने किया था ऐसे यहाँ पे हमने if error लगा दिया।
अब मैं इसको नीचे की तरफ इजीली ड्रैग कर सकते हैं, यहाँ पे उतना ही आएगा जितना सीक्वेंस है। अब यहाँ पे नाम अगर चेंज करूं, मैं यहाँ पे पूजा कर दूं तो पूजा 18 बार है तो उसका 18 नाम आ गया। अब यहाँ पे जो हम Vlookup लगाएंगे, इस Vlookup में हम क्या करेंगे कि जो लुकअप वैल्यू है, क्योंकि हमें इसको मैच करना है, ए के अकॉर्डिंग मैच करना है, तो ए है सीक्वेंस विथ नेम, तो यहां भी हम सीक्वेंस विथ नेम कर देंगे। और फिर यहां पे टेबल एरे, और फिर यहां पे कॉलम इंडेक्स नंबर, तो उसके लिए हम जैसे कल मैं मैच लगाया था, हम यहां मैच लगा देते हैं कि मैच नेम इस पूरे कॉलम में कितने नंबर कॉलम पे है, 2, सॉरी यहाँ पे 1 1 1, और फिर यहाँ 1 नहीं सॉरी 0 होगा, 0, और यहाँ पे कॉमा ऑल्सो 0, और एंटर हम मार देंगे, नेम आ गया। सॉरी सर एक मैसेज आ गया तो पढ़ रहा।
सुजीत सर,
हाँ जी बोलिए।
हमने वो K2 में वो काउंट नहीं रखना है, वो नहीं दिखाना है, वो क्या करना पड़ेगा सर? कंबाइन करना पड़ेगा?
नहीं, अगर आपको ऐसा लगता है कि इसके नहीं दिखाना है तो मैं इसको कॉपी करके और यहाँ जहां पे K2 है उसके जगह पे इसका फॉर्मूला पेस्ट कर देता हूँ। क्या
यस,
मुझे,
ओके सर।
और यहाँ नीचे तक इसको ड्रैग कर देता हूँ, हो गया। अब इसको मैं डिलीट भी कर दूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ओके, अब मैं इसको आगे ड्रैग करने से पहले I6 का I freeze करूंगा और J2 तो पूरा ही फ्रीज होगा, ये आपका रेंज भी फ्रीज होगा, और J5 का हमारा सिर्फ 5 फ्रीज होगा क्योंकि रो फिक्स है, और ए तो पूरा फ्रीज होगा क्योंकि एड्रेस है। और इसको आगे ड्रैग करने से पहले, क्योंकि इसमें ब्लैंक नीचे है तो if error लगा देता हूं मैं, ताकि जहां सीरियल नंबर खत्म होता है वहां पे ब्लैंक दे दे। और हमने इसको आगे की तरफ ड्रैग कर दिया और नीचे की तरफ भी ड्रैग कर दिया।
अब नाम यहाँ चेंज करते हैं, यहाँ मैं मोहन देता हूं, मोहन का सेल आ गया। मैं यहाँ टीना करता हूं, टीना का सेल आ गया। मुझे यहाँ योगेश करना है, योगेश का सेल आ गया। और ज्यादा बेटर हो तो आप एक काम और कर सकते हैं, इस नाम को उठा लीजिए और इसी सीट पे या किसी और सीट पे आप इसको पेस्ट कर दीजिए और data में data वैलिडेशन यहाँ पे आपको दिखेगा, data वैलिडेशन एंड ओके, और इसमें आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग का सॉरी data वैलिडेशन कर सकते हैं रिमूव डुप्लीकेट करने के बाद। यहाँ पे लिस्ट और यहाँ हमने इसको ले लिया। तो सबसे पहले हमने रिमूव डुप्लीकेट करके एक्चुअली नाम दे दिया और यहाँ पे हमने data वैलिडेशन करके यहाँ पे लिस्ट बना दिया। अब जो लिस्ट सेलेक्ट करेंगे वही यहाँ पे आएगा। दूसरी चीज, मुझे इसमें मान लीजिए मुझे इसमें बॉर्डर लगाना है, ये जो बॉर्डर है मुझे इसमें बॉर्डर लगाना है। अब प्रॉब्लम ये है कि मुझे बॉर्डर लगाना है सिर्फ उतना ही एरिया में जहां पे data है, मुझे out of the data border नहीं लगाना है। मान लीजिए कि मैंने पूरा का बॉर्डर इस तरह से लगा दिया नीचे तक, तो दिक्कत हो जाएगी ना, क्योंकि मुझे प्रिंट उतना ही लेना है जितना एरिया है। तो ये समझ में आ गया आपको। तो क्या करें, इसके लिए कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज करेंगे। हम जाएंगे न्यू रूल्स, यूज फार्मूला, और हम बोलेंगे <clears throat> यहाँ पे कि जहां ये अगर a not equal to blank है, और यहाँ पे मैं <clears throat> अपना बॉर्डर लगा देता हूँ एंड उसको ओके, और इसको फॉर्मेट पेंटर से जहां तक हमारा data है वहां तक इसको फॉर्मेट कर देते हैं। ये गलत क्यों हो गया? ओके हाँ एक मिनट, ये इसलिए हुआ क्योंकि हमारा इसमें फ्रीज था, फ्रीज होने के कारण ऐसा हुआ। एंड ओके, तो अब जितना data होगा वो उतना ही बॉर्डर क्रिएट करेगा। समझ गए? कोई डाउट आप लोगों को?
ठीक है सर, कोई बात नहीं।
चलिए आगे बढ़े सर।
ठीक है सर।
अब इसमें एक और काम करना है कि अब यहाँ पे क्वांटिटी का टोटल यहाँ ऐड करना है, हमें एक टोटल का लाइन भी ऐड करना है। तो इस टोटल का लाइन को कैसे ऐड किया जाए, तो इसके लिए चलिए हम कुछ उपाय करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पे कर देंगे कंडीशन कि इफ अगर ऊपर वाली वैल्यू इक्वल टू टोटल है तो यहां पे ब्लैंक हो जाए, सॉरी नहीं इस पे टोटल हो जाए, माफ कीजिएगा, जो चल रहा है चल रहा है। हमने आगे कंडीशन ऐड कर दिया कि जहां फॉर्मूला लग रहा है उसके ऊपर का number equal to maximum number है तो वहां पे टोटल शो कर दे, अदरवाइज जो फॉर्मूला चल रहा है उसको चलने दे। और इसको नीचे तक ड्रैग कर देते हैं। तो जैसे ही आप देख यहाँ पे इस फॉर्मूला को जैसे नीचे तक हम ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि एक मिनट, ये पूरा में टोटल क्यों आ गया, वो भी यहाँ से? ओ हाँ, वो माफ कीजिएगा, K2 को हमने फ्रीज नहीं किया था, हमने K2 को फ्रीज कर दिया। अब यहाँ पे नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं तो यहाँ पे टोटल आ गया, आ गया। और फिर यहाँ पे हम जो Vlookup है उसमें यहाँ पे कंडीशन देंगे, यहाँ पे कंडीशन देंगे कि सीरियल नंबर में यहाँ पे if serial number जहां है अगर वहां टोटल है तो यहाँ पे सम का फॉर्मूला चला है। अच्छा भाई, जो फॉर्मूला चल रहा है उसको चलने जाए, और पहले वाले O6 को हम यहाँ से फ्रीज कर देते हैं और फिर नीचे की तरफ इसको हम ड्रैग कर देते हैं। यहाँ पे टोटल आ गया, लेकिन ये लाइन नहीं जुड़ी, तो उसका भी सोल्यूशन है हमारे पास। हम यहाँ पे कंडीशन देंगे न्यू रूल्स में जाके यूज फॉर्मूला, हम बोलेंगे अगर a equal to total है तो क्या करो, फॉर्मेट में जाओ, ऊपर का फॉर्मेट तो रहेगा, साइड का भी रहेगा, नीचे वाला फॉर्मेट जो है वो हमारा डबल लाइन, नहीं इसमें डबल लाइन नहीं है, कंडीशन फॉर्मेटिंग में डबल लाइन नहीं आता, नीचे पे दे देते हैं या साइड का दे देते हैं। और इसको फॉर्मेट पेंटर से हमने इसको पेंट, नहीं तो वही है, यहाँ से लेना ना। देखिए हाँ, इसमें हमने एक गलती कर दी, हमने जो इसका ये जो I7 है इसका 7 का रो हटा देता हूँ, आई फ्रीज कर देता हूँ ताकि 7 8 9 10 बढ़ता जाए। कॉलम क्योंकि फिक्स है हमारा इसलिए कॉलम नहीं हटाएंगे। और फिर फॉर्मेट पेंटर से इसको नीचे की तरफ, एक मिनट, फॉर्मेट पेंटर से नीचे की तरफ इसको पेंट कर देते हैं। ठीक है सर,
जी सर, ये नया सीख गया मैंने, आपने पहले ये नहीं बताया था ना।
क्या करें हम टेप रिकॉर्डर नहीं है ना सर, तो बजते रहेंगे, एक ही रिकॉर्डिंग को बजेंगे। हम भी कुछ नया ट्राई कर लेते हैं कभी कभी।
हाँ जी सर।
बोल्ड,
हम्म,
और इस हम बोल्ड कर दिए, and okay and okay and apply. ठीक है, क्लियर है? तो इस तरह से चीजें हम कर सकते हैं।
हम्म,
कोई डाउट सर इसमें?
नहीं सर, ये टोटल के और बीच में वो मर्ज करना मिलता है कि नहीं सर? वो तो नहीं मिलेगा।
क्या नहीं सर, मर्ज नहीं, कंडीशन फॉर्मेटिंग में कुछ लिमिटेशन है ना सर, इसलिए।
कंडीशन में नहीं है वो, ठीक है।
हाँ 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 हाँ, आगे बढ़े इसमें। अब इसमें अगला ऑप्शन आता है कि हमें data लुकअप करना है, जो हमने आपको ये Vlookup का जो मेथड बताया, क्या इसके अलावा कोई और मेथड है? इसके अलावा एक और मेथड है, उसको हम बोलते हैं स्क्रिप्टिंग मेथड, मतलब कि इसको हम बोल सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी। चलिए वो भी आपको बता देता हूं ताकि आपको उसका भी नॉलेज हो जाए। तो इसको हम
सर
L2 के नाम, हाँ बोलिए।
सर मैं ये बोल रहा था कि जैसे कि यहाँ पे कविता केवल उठा रहे थे, अगर यहाँ पे कविता 1 होती, कविता होती, तो अगर इसको मर्ज करके आईडी बना के उठा सकते हैं ना।
कहाँ पे? यहाँ पे, हाँ।
जैसे ये इंदर है ना इसमें, हाँ, अगर यहाँ पे कविता हो जाए और फिर कविता का नाम कविता 1 हो जाए तो वो या कविता कविता ही सॉरी।
तो आप देखिए, सुनिए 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 सुनिए, जो आप यहाँ पे आईडी क्रिएट करेंगे ना उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ मैच कर लीजिए।
हाँ।
तो आपको अगर यहाँ अगर क्रिएट कर पा रहे हैं कविता 1 2, तो यहाँ भी कर सकते हैं। तो यहाँ भी जो आएगा वो तो आपके इस आईडी कॉलम के अकॉर्डिंग आएगा ना,
हम्म, क्योंकि क्योंकि सर, हाँ, क्योंकि सर इस टाइप के प्रॉब्लम मैं जो फेस कर रहा हूँ कि मेरे एक प्रोडक्ट है, उसके दो टाइप के हैं, जैसे कि कैलमिन फोर्ट एक केजी है और केजीएस में है, तो दोनों को जब भी हम लुकअप लगाते हैं ना।
समझ गया? हाँ, तो यहाँ पे सुनिए सुनिए, यहाँ पे अगर कविता, यहाँ कविता हो गया, अब मान लीजिए नीचे हम कहीं पे कविता 1 कर देते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं कविता, यहाँ पे अगर मान लीजिए कविता को सिलेक्ट करता हूँ,
हाँ। हम्म हम्म हम्म, हम्म,
तो इसमें देखिए कविता 1 नहीं आया, नहीं आया ना।
नहीं।
हाँ, लेकिन अगर कविता 1 हम यहाँ मान लीजिए यहाँ पे कविता 1 अगर ये डालूंगा तो फिर आएगा, आ गया। आगे बढ़ते हैं इसमें। अब इसमें जैसे कि हमने आपको बताया कि क्या इसके अलावा और कोई मेथड है जिसका हम इसका इस्तेमाल कर सके, तो एक मेथड है वो है स्क्रिप्टिंग मेथड। तो हम इसके लिए जाएंगे data मेनू बार के गेट data में, और गेट data में आपको यहाँ पे फ्रॉम अदर सोर्सेज में नहीं, हाँ फ्रॉम माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी, उसके बाद Excel फाइल को सिलेक्ट करेंगे एंड इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपको अपना Excel फाइल सिलेक्ट करना है, जो फाइल आपका ऐसे L2 है ना हमारा, इस L2 को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे इसमें L2 होगा, L2 को सिलेक्ट कर लिया। अब L2 select होने के बाद अभी क्या है कि फर्स्ट टाइम इसको यूज करेंगे तो कुछ नहीं दिखेगा, एरर दिखेगा, क्योंकि इसमें कुछ दिखेगा ही नहीं आपको। तो यहाँ ऑप्शन में आपको system टेबल्स पे क्लिक करना होगा। system टेबल पे क्लिक कर दिए तो फिर आपको यहाँ शीट्स दिखेंगे। फिर शीट्स को यहाँ पे इसमें हम अपने सारे नाम को यहाँ से ऐड कर लिए तो इस शीट्स के सारे कॉलम्स आ गए। अगर इसमें से पर्टिकुलर कॉलम्स को नहीं चाहते हो तो आप इसको हटा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर नेक्स्ट, अब यहाँ पे कंडीशंस, तो हमें कंडीशन देना है नेम के ऊपर। तो नेम में हमने यहाँ पे बोल दिया इक्वल टू एक पर्टिकुलर नेम सिलेक्ट कर लेते हैं, बाद में इसको हम चेंज करने का तरीका भी आपको बता देंगे। ये हैंग हो गया थोड़ा सा, एक मिनट दीजिए। ओह data ज़्यादा है ना सर, हाँ इसलिए हैंग हो गया। तो यहाँ पे पूजा, फिर नेक्स्ट, अब यहाँ पे मैंने शॉर्ट बाय क्वांटिटी कर देता हूं मैं, क्योंकि मुझे टॉप इसमें इसके आगे एग्जांपल है टॉप 10 उठाने का, तो शॉर्ट बाय क्वांटिटी हमने सेलेक्ट कर लिया और नेक्स्ट, और यहाँ पे return to Excel, Microsoft Excel. ये हैंग क्यों जा रहा है? 3-4 दिन से लग रहा है पीसी बंद नहीं किया सर, इसी का असर है। आ गया। और इसमें हमने टेबल यहाँ पे ओके कर दिया। तो अभी जो पूरा data आ रहा है ना, ओवरऑल आ रहा है, लेकिन मैं तो इसको छोटा कर देता हूँ। हाँ, मुझे यहाँ पे मैंने नेम दिया हुआ है और नेम में मैं यहाँ पे C2 में जो हमने यहाँ पे भला data वैलिडेशन लगाया हुआ है ना, और इसमें इसी से हम data वैलिडेशन यहाँ लगा देते हैं। इसमें data में data वैलिडेशन लिस्ट, और यहाँ पे जाके हम इस सीट का इस data को ले लेते हैं एंड ओके। अब मैं चाहता हूं कि मैं यहाँ पे जो नेम सेलेक्ट करूं उसी का फिल्टर यहाँ पे दिखे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए यहां हम data मेनू बार में हम जाएंगे आपका क्यूरी एंड कनेक्शन में।
ये आज मैं कई दिनों से मैंने पीसी बंद नहीं किया इसलिए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है सर। और यहाँ इस पे क्लिक करके डबल क्लिक करेंगे तो ये आपका यहाँ पे दिख जाएगा। डेफिनेशन में आएंगे तो यहाँ देखिए एसक्यूएल कोड है, तो इसमें जो पूजा है इस पूजा को यहाँ से आप डिलीट कर दीजिए और इसके जगह पे क्वेश्चन मार्क दे देना आपको एंड इसको ओके। ओके करते ही आपसे पूछेगा रेफरेंस, यूज रेफरेंस। हमने इसको कविता तरीके कहाँ गया, कविता हमने सेलेक्ट कर लिया एंड ओके। और मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पे सिर्फ कविता का data दिख रहा है। मैंने यहाँ पे अगर रवि दिया तो रवि का data नहीं है, मैं गलत नाम लिख दिया था, रवि की जगह पे कुछ और होगा, रवि की जगह पे पूजा होगा, पूजा नहीं है, हाँ पूजा नहीं है। यहाँ पे हमने यहाँ से पूजा को लिया तो पूजा का data, और यहाँ पे देखिए ये शॉर्टेड है, शॉर्टेड किस में है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो इसका यूज हम लोग करते थे टॉप 5 लेने के लिए। अब मुझे इसमें से टॉप 5 data चाहिए तो नीचे से तो नहीं, ऊपर से ले सकते हैं, नीचे से तो कम ज़्यादा होते रहता है। तो हम लोग क्या करते थे, इसको इसमें क्वेरी कनेक्शन में जाते हैं, इस पर डबल क्लिक, इसकी डेफिनेशन में आते हैं। हमने वहां पे गलती कर दी थी एक बार सेलेक्ट करते हुए, यहाँ पे ऑर्डर बाय क्वांटिटी है ना, उसको वो डिसेंडिंग करना था, हमने असेंडिंग कर दिया, यहाँ पे डिसेंडिंग करना था ऑर्डर बाय में। तो डिसेंडिंग करने के बाद ये आपका आ जाता तो टॉप 5। अब यहाँ चलिए टॉप 5 तो नहीं, हाँ तो बॉटम 5 ले सकते हैं ना, तो बॉटम 5 सेल्स आराम से यहाँ से आप, या बॉटम 10 जो है आप यहाँ से आराम से ले सकते हैं। एक तरीका ए भी है। तो अब आपको कि मेरा ए इस तरीके को अच्छा लगा या ये तरीके अच्छा लगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट इसमें क्या है कि इसमें हम कैलकुलेशन वगैरह अपने दिल खोल के कर सकते हैं, यहाँ पे नहीं कर सकते। समझ में आ गया? किसी को डाउट?
Okay sir.